हमारे देश में आस्था का बड़ा ही महत्व है खास कर हिंदु धर्म में लोगों की भगवान के प्रती श्रधा देखने को यहां खोब मिलती है इतना ही नहीं भारत की इसी आस्था की गौंज दुनिया भर में भी आपको आसानी से सुनाई दे सकती है वहीं उत्ता प्रदेश का एक शहर इसी आस्था और श्रधा के लिए दुनिया भर में प्रसिद है दरसल हम बात कर रहे हैं शिव की नगरी वारानसे की नाम शिवा लेया ये तो हम सभी जानते हैं कि वारानसी शुरू से ही शिव भक्तो का प्रमुख केंद्र रहा है और शिव भक्तो की आस्ता यहां खूब देखने को मिलती है और इसी वज़ा से गंगा नदी के किनारे बसे इस शहर को भारत की धार्मिक और सांस्कृतिक राजधानी कहा जाता है ये तो हम सभी जानते हैं कि वारानसी शहर हिंदू धर्म का सबसे पवित्र और पूजनी स्थल है साथ ही ये बौध और जैन धर्म का भी पवितर स्थल है इतना ही नहीं इस शहर की खोपसूरती शाम होते ही गंगा घाट पर नजर आती है लेकिन क्या आप जानते हैं वारण असी का नाम दो नदियों वरुना और असी के संगम पर पड़ा है इसे बनारस और काशी के नाम से भी जाना जाता है पर क्या आप जानते हैं वारण असी को लेकर कई पुरानी कहानियां जूड़ी हुई है आपको बता दें कि भगवान शिव की बारा जोतर लिंगों में से एक वारण असी में है जिसे काशी विश्वनाद बाबा के रूप में जाना जाता है इतना ही नहीं ये मंदिर अपने अस्तित्व के इतिहास में कम से कम पाँच बार नस्ट किया गया और फिर से बनाया गया है इसके साथ ही रानी अहिलिया बाई होलकर द्वारा अन्तिम बार सन 1780 में इस मंदिर का पुना निर्मान करवाया गया था वहीं इस शहर के लिए कहा जाता है कि इस पवितर शहर दुनिया के सबसे पुराने जेविच शहरों में से एक है और इस शहर कभी भगवान शिव और देवी पारवदी का घर था इतना ही नहीं इस शहर को लेकर ऐसी मानता है कि जो व्यक्ति अपनी अंतिम सांस यहां लेता है वो वास्तव में मोक्ष को प्राप्त करता है और वो दोबारा मानव रूप में जन नहीं लेता है लेकिन खास बात यह है कि यह शहर सबसे ज़ादा घाटों के लिए भी प्रसिद है बता दें कि अस्सी से ज़ादा घाट हैं जिसमें सबसे प्रसिद दशावशमेद घाट, मनिकर्नी का घाट, चेट सिंग घाट, सिंध्या घाट और अस्सी घाट है लेकिन क्या आप जानते हैं शहर के मनिकर्नी का घाट के पास की गलियां स्मृति जिन और रेशम की सबसे प्रमानिक और स्थानी आपूर्ती के लिए पूरे विश्व में प्रसिद है इतना ही नहीं ये घाट शेमशान के लिए 24 घंटे खुला रहता है इसे दासंसकार के लिए सबसे पवितर घाटों में से एक माना जाता है और यहां की दिल्चस्प बात ये है कि कोई भी जोड़ा या प्रेमी इस घाट में स्नान करने से बचता है क्योंकि लोगों का मानना है कि ये शापित है वहीं हर साल इंदर देवता को प्रसंद करने के लिए मौनसुन के आने से पहले मेंडको की शादी अश्रुमेद घाट पे करवाई जाती है जबकि बनारस हिंदू विश्यविद्याले एशिया का सबसे बड़ा विश्यविद्याले है साथ ही वारनसी में भांग प्रसिद है और यहां ठंडाई के अलावा भांग के पकोड़े लड़ू और भांग की लसी का बहुत प्रचलन है साथ ही साथ बनारसी पान और बनारसी सिल्क साड़ी दुनिया भर में जानी जाती है वहीं गंगा घाट पर आरती भक्तों को अपनी ओर आकर शृत करती है तो ये थी वारनसी से जुड़ी कुछ खास जानकारिया अगर आगे भी आप किसी और शेहर से जुड़ी कुछ रोचक जानकारिया जानना चाते हैं तो हमें कमेंट कर बताएं और हमारे वीडियो को लाइक करें बेल आइकन को दबाएं तक नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिस ना हो